अभी की बड़ी खबर आ रही है कि झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को झारखंड उच्च न्यायालय से बेल मिल गई है। जी हां, बड़ी खबर है कि जमीन घोटाले के मामले में आरोपी पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को झारखंड हाईकोर्ट से बेल मिल गई है। पांच महीने के बाद झारखंड हाईकोर्ट से उन्हें बेल मिली है। तो कह सकते हैं आज की सबसे बड़ी खबर है कि लगातार तीन दिनों से जिस मामले पर सुनवाई हो रही थी झारखंड हाईकोर्ट में, आज उस पर फैसला आ गया है। फैसला सुरक्षित रख लिया गया था हाईकोर्ट के द्वारा और जिस पर आज फैसला दिया गया है, पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को बड़ी राहत मिली हुई है। शुक्रवार को जमीन घोटाले मामले में, मनी लॉन्ड्रिंग मामले में हाईकोर्ट से जमानत मिल गई है। वे जल्द ही जेल से बाहर आएंगे। रांची जेल में नेताओं का जमघट शुरू हो गया है। हेमंत को इस मामले में इकतीस जनवरी की रात ईडी ने गिरफ्तार किया था। बरियातू की बरगाई अंचल का मामला है, जहां पर आठ एकड़ से ज्यादा की जमीन जो है हेमंत सोरेन पर मनी लॉन्ड्रिंग के बारे में कहा गया था। आठ दशमलव आठ छह एकड़ जमीन पर कब्जा किया गया था, ये ईडी का मानना मामला मानना था और इसी मामले पर उन्हें गिरफ्तार किया गया था। आपको हम बता दें कि जमानत याचिका पर तेरह जनवरी को सुनवाई पूरी हो चुकी थी। जस्टिस रंगन मुखोपाध्याय की अदालत में पिछले तीन दिनों तक सुनवाई हुई। अदालत ने दोनों पक्षों को सुनने के बाद फैसला सुरक्षित रख लिया था। झारखंड हाईकोर्ट के वकील धीरज कुमार ने बताया कि आज कोर्ट के आदेश की कॉपी चली गई, कल वे बाहर आ सकते हैं। ये बड़ी खबर है और झारखंड मुक्ति मोर्चा के लिए या इंडिया गठबंधन के लिए कह सकते हैं खुशी का माहौल है। नेताओं का जमघट जेल में शुरू हो चुका है। तेरह जून को ईडी की ओर से वकील एसवी राजू ने कहा था कि हेमंत सोरेन को जमानत नहीं दी जा सकती है, वे प्रभावशाली व्यक्ति है, उन्हें जमानत मिली तो वे राज्य की मशीनरी का इस्तेमाल करते हुए जांच को प्रभावित कर सकते हैं। मामले में ईडी ने कोर्ट को आरोप, कोर्ट में आरोप लगाया कि हेमंत सोरेन ने अवैध तरीके से बरगाई अंचल की आठ दशमलव आठ छह एकड़ जमीन पर कब्जा किया है। यह पीएमएलए दो हज़ार दो के निहित प्रावधानों के अनुसार मनी लॉन्ड्रिंग है। हेमंत सोरेन का पक्ष सुप्रीम कोर्ट की वकील मीनाक्षी अरोरा ने रखा। उन्होंने कहा कि इस केस में मनी लॉन्ड्रिंग का मामला नहीं बनता है, यह पूरी तरह से राजनीतिक प्रतिशोध का मसला है। उन्होंने कहा कि ईडी ने अपनी चार्जशीट में जिस जमीन पर बैंक्वेट हॉल बनाने की बात कही है वह महज उसका अनुमान है। इससे पहले हेमंत सोरेन के वकील ने कोर्ट को बताया कि जिस आठ दशमलव आठ छह एकड़ जमीन को लेकर ईडी कार्रवाई कर रही है वह उनके नाम है ही नहीं। ईडी सिविल मामले को क्रिमिनल बना रही है, ऐसे में उन्हें दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल की तर्ज पर जमानत दी जाए। वहीं बारह जून को जो सुनवाई हुई उसमें ईडी की ओर से एडवोकेट एसवी राजू ने हाईकोर्ट को बताया कि हेमंत सोरेन बरियातू की बड़गाई की आठ दशमलव आठ छह एकड़ की जिस जमीन को लेकर जानकारी नहीं होने की बात कर रहे हैं, दरअसल वह जमीन उनके नाम से ही है। इस बात की पुष्टि खुद पूर्व सीएम के प्रेस सलाहकार अभिषेक प्रसाद पिंटू ने अपने बयानों में की है। यही बात बरगाई अंचल के सीओ और राजस्व कर्मी भानु प्रताप ने भी पूछताछ में कही है। हेमंत सोरेन हेमंत सोरेन ने जिस आदेश, आपको बता दें कि हेमंत सोरेन के आदेश पर ही विवादित जमीन के सत्यापन कर दिया गया है और इसके बाद से लगातार इस मामले पर जो हाई कई कोर्ट में सिविल को लोअर कोर्ट में मामला गया, हाई कोर्ट आया, हाई कोर्ट से सुप्रीम कोर्ट भी मामला गया हुआ था। तो आपको हम बता दें कि हेमंत सोरेन के आदेश पर विवादित जमीन के सत्यापन का निर्देश दिया गया था। एसआईडी के द्वारा कहा गया, ईडी ने कोर्ट को यह बताया कि जब अभिषेक प्रसाद पिंटू से पूछताछ की गई थी तब उसने ही बताया कि हेमंत सोरेन के निर्देश पर ही उन्होंने सीएमओ में कार्यरत उदय शंकर को बरियातू की विवादित, विवादित, विवादित जमीन का सत्यापन का निर्देश दिया था। इसके बाद उदय शंकर ने बरगाई के तत्कालीन अंचलाधिकारी मनोज कुमार को उक्त जमीन का सत्यापन करने को कहा था। भानु प्रताप अवैध कब्जे से जुड़ी गतिविधियों में हेमंत सोरेन की मदद कर रहे थे। ईडी ने अपना पक्ष रखने के क्रम में बताया कि राज्य की सरकारी जमीन पर कब्जा करने के लिए सिंडिकेट काम कर रहा था। इसमें हेमंत सोरेन और उसके अधिकारी भी मदद कर रहे थे। ईडी ने अदालत को बताया था कि भानु प्रताप प्रसाद, सद्दाम हुसैन और अन्य लोग सरकारी जमीनों के फर्जी दस्तावेज बनाते थे, फिर नए दस्तावेज के आधार पर जमीन पर कब्जा करते थे। ईडी ने कोर्ट को बताया कि जमीन के असली मालिक राजकुमार पहान ने जमीन पर कब्जा होने की शिकायत अधिकारी से की थी। सोरेन ने इस प्लॉट पर गैर कानूनी तरीके से 2009-10 में कब्जा किया था। इस जमीन पर बाउंड्री वाल भी बना दी गई है। इस प्रॉपर्टी का ईडी ने दो बार सर्वे किया था। आपको हम बता दें कि ईडी के 10 सम्मन के बाद हेमंत सोरेन की गिरफ्तारी 31 जनवरी 2024 को हुई थी। यह भी बता दें कि 8 अगस्त 2023 से लेकर 27 जनवरी 2024 के बीच ईडी ने हेमंत सोरेन को 10 सम्मन भेजे थे। 20 जनवरी 2024 को पहली बार सीएम हाउस में हेमंत सोरेन से पूछताछ हुई थी। 29 जनवरी 2024 को दिल्ली में ईडी ने हेमंत सोरेन के सरकारी आवास के साथ साथ झारखंड भवन और शिबू सोरेन के आवास पर पूछताछ करने पहुंची, लेकिन वे वहां नहीं मिले थे। फिर 31 जनवरी 2024 को सीएमओ की ओर से मिले समय के मुताबिक एक बजे के बाद ईडी की टीम सीएम हाउस पहुंची, हेमंत सोरेन से पूछताछ हुई और रात में उन्हें जमीन घोटाले के आरोप में गिरफ्तार कर लिया गया था। इसमें यह भी मैं बता दूं कि इससे पहले क्या 10 जून को जो सुनवाई हुई थी उसमें क्या हुआ था। याचिका की सुनवाई के पहले दिन लगभग दो घंटे तक बहस चली। सीनियर एडवोकेट कपिल सिब्बल ने बहस करते हुए अदालत में कहा कि जिस जमीन को लेकर मामला चल रहा है वह भुइयारी नेचर की जमीन है, इसका स्थानांतरण नहीं हो सकता। ईडी इस जमीन पर प्रार्थी के कब्जे की बात कह रहा है, जबकि जांच एजेंसी के पास ऐसा कोई दस्तावेज नहीं है जो यह बताए कि जमीन कब्जे में है। तेरह मई को पीएमएलए कोर्ट में याचिका खारिज हुई थी। नियमित जमानत को लेकर हेमंत सोरेन ने ईडी की विशेष अदालत में याचिका दाखिल की थी। उन्होंने गलत तरीके से आरोपी बनाने का हवाला देते हुए जमानत की मांग की थी, लेकिन स्पेशल कोर्ट में इस याचिका पर सुनवाई हुई। ईडी की स्पेशल कोर्ट ने तेरह मई को हेमंत सोरेन की जमानत याचिका को खारिज कर दी थी। इससे पहले आपको बता दें, सुप्रीम कोर्ट ने भी इस मामले में दखल देने से इनकार कर दिया था। हेमंत सोरेन ने सुप्रीम कोर्ट से जमानत की गुहार लगाई थी। सीनियर एडवोकेट कपिल सिब्बल पूर्व सीएम के की पैरवी कर रहे थे। सुप्रीम कोर्ट में 21-22 मई कन्वे कोवेकेशन बेंच में इस याचिका पर सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान कोर्ट ने इस बात पर नाराजगी जताई कि सोरेन की ओर से फाइल की गई याचिका में फैक्ट को छिपाया गया है। अदालत ने उनसे कहा कि उनके खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग केस में ईडी की स्पेशल कोर्ट संज्ञान ले चुकी है, आपने इस बात की जानकारी नहीं दी। इसके बाद अदालत ने हस्तक्षेप करने से इनकार कर दिया था। ये भी बता दें कि जमीन घोटाले में क्या-क्या हुए हैं अभी तक। छत्तीस फर्जी डीड और कागजात के जरिए सैकड़ों एकड़ जमीन का फर्जी सौदा झारखंड में हुआ है। अधिकारी से लेकर जिले के उपायुक्त और बड़े-बड़े व्यापारी भी इसमें शामिल रहे। नगर निगम ने इस मामले में एफआईआर दर्ज करवाई थी। जांच की जिम्मेदारी रांची के तत्कालीन कमिश्नर नितिन मदन कुलकर्णी को दी गई थी। नितिन मदन कुलकर्णी ने कार्रवाई की अनुशंसा की। 13 अप्रैल 2023 को रांची के पूर्व डीसी छवि रंजन, बरगाई अंचल के अंचलाधिकारी मनोज कुमार समेत 21 ठिकानों पर रेड की गई थी। ये सारे मामले थे और इसके बाद लगातार जो 5 महीने से हेमंत सोरेन जेल में थे और कई जगह पर मैंने कहा कि उन्होंने पीएमएलए कोर्ट में, उसके बाद झारखंड हाई कोर्ट में, फिर सुप्रीम कोर्ट तक में गुहार लगाई थी। इस बीच 10 से 13 जून को लगातार 3 दिनों तक सुनवाई हुई थी और उसके बाद हाईकोर्ट ने, झारखंड हाई कोर्ट ने फैसला सुरक्षित रख लिया था। और बड़ी खबर है कि हेमंत सोरेन को जमानत मिल गई है। और जैसा कि धीरज कुमार जो अधिवक्ता, उन्होंने बताया कि उन्हें कल वो बेल पर अगर पेपर पहुंच जाता है तो कल उन्हें जेल से रिहा कर दिया जाएगा।